परस पर सीम साय का बड़ा ऐलान हिंदी में होगी अब MBBS की पढ़ाई यानि कि 36 गल में भी अब हिंदी में MBBS की पढ़ाई कराई जाएगी ये बड़ा ऐलान किया है मुख्यमंत्री विश्णु देव साय ने मद्या प्रदेश के बाद अब 36 गर में भी हिंदी में MBBS की पढ़ाई शुरू होगी स्वास्ते मंत्री के मार्ग दर्शन में काम हो रहा है ये जानकारी भी मुखी मंत्री विश्णु देव साय ने दी है और उन्होंने बताया कि ग्रामीन शात्रों को इसका सीधे तोर पर फायदा मिलेगा शात्र विशे की बारी कियां समझ पाएंगे पूरी पढ़ाई हिंदी में नहीं होगी ऑफिशनल होगा यानि कि जो छात्र छात्राएं मेडिकल की पढ़ाई अंग्रेजी में करना चाहेंगी वो अंग्रेजी में कर सकेंगे और जो हिंदी में करना चाहेगा पढ़ाई शिक्षा असिल करना चाहेगा MBBS की या मेडिकल की पढ़ाई की वो हिंदी में कर सकेगा औपिशनल होगी 36 गड़ में हिंदी की पढ़ाई MBBS में और इसका नरधारन सीटों के आधार पर किया जाएगा राज में राष्टे शिक्षानीती को लागू कर दिया गया है यानि राष्टे शिक्षानीती भी 36 गड़ में लागू कर दी गई है यह बता रहे हैं मुख्यमंत्री विश्णु देव साय और अब जो बड़ा ऐलान मुख्यमंत्री विश्णु देव साय ने किया है 36 गड़ में अब MBBS की पढ़ाई मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में कराई जाएगी खलक यह ऑप्शनल होगी बड़ा एलान है मुख्यमंत्री विश्णु देव साय ने कि पढ़ाई की गोस्था भी हम हिंदी में करेंगी इस साल प्रथम सत्र में MBBS की पढ़ाई की सुविधा हिंदी में भी उपलब्द होगी इसके लिए छाथ छात्राओं की संख्या नुरूप आउसक पुस्तक उपलब कराने के निर्देश स्वास विभा को बिये गए हैं हम अपनी सिक्षा नित्ती को हर इस्तर पर पुरानी मेकाले की समराजवाती सिक्षा नित्ती से अलग कर रहे हैं हमने 36 गण में राज्टे सिक्षा नित्ती को पूरी तरह से लागू कर दिया हैं